हेलो क्लास टेंथ, आज हम फिर हाजिर हैं आपकी वर्कशीट नंबर नाइन लेकर। आपका टॉपिक है आज हिंदी का रचनात्मक लेखन और आज आपको लिखना सीखना है विज्ञापन। देखिए, आज की दुनिया विज्ञापनों से भरी पड़ी है। आज मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि what is the psychology behind advertisement. आपको इतने एडवर्टाइजमेंट दिखाए क्यों जाते हैं? दिन में आपको डेढ़ सौ बार टीवी का एडवर्टाइजमेंट दिखाया जाता है, पचास बार गाड़ियों का, दस बार टूथपेस्ट का। तो क्या आप हर रोज़ गाड़ियाँ खरीद रहे होते हैं या हर रोज़ टूथपेस्ट खरीद रहे होते हैं या हर रोज़ पंखे, कूलर, एसी खरीद रहे होते हैं? नहीं, नहीं खरीद रहे होते। लेकिन क्यों दिखाए जाते हैं? ये इसलिए दिखाए जाते हैं बेटा कि उन टैग लाइंस के साथ आपको उस कंपनी का याद, नाम याद रहे। अगर आप कल को किसी दुकान पर जाते हैं या कहीं और जाते हैं तो आपको उस कंपनी का और वो टैग लाइन याद रहे, क्योंकि दुकान पर आपको उन्हीं कंपनियों का सामान मिलने वाला है जिनके एडवर्टाइजमेंट हम सुबह से शाम तक सुन रहे होते हैं। तो जिसका जितना अच्छा एडवर्टाइजमेंट होगा, जितना ज़्यादा नाम सुना गया होगा, आपके जहन में वही चीज़ बार बार घूमती रहेगी। This is the psychology. इसीलिए दिन में आपको इतने सारे विज्ञापन दिखाए जाते हैं कि जब आप दुकान पर पहुंचे तो आपको अपने आप याद आ, क्योंकि वो लोग चाहते हैं कि उनके ब्रांड्स का नाम, उनके ब्रांड्स की टैगलाइन हम सबके इस जीभ पर चढ़ जाए और हम सबको याद रहे और एकदम से हमारे मुंह से निकले। This is the psychology of advertisement. और इसके साथ ही हम शुरू करते हैं आज की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर नौ। अगर आपने यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel. In case you have already subscribed, please share the videos with your friends. चलिए शुरू करते हैं वर्कशीट। वर्कशीट में आज हम सीखेंगे विज्ञापन को लिखना, विज्ञापन कैसे लिखे जाते हैं, किस फॉर्म में होते हैं। I think इसको सिर्फ समझने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके अखबार खोलेंगे, एक पन्ना खोलेंगे, तीन पन्ने खोलेंगे, आपको हर पन्ने पर कम से कम आठ दस एडवर्टाइजमेंट, आठ दस विज्ञापन ज़रूर दिखाई देंगे। तो सबसे पहला काम आप ये करेंगे, आप कोई भी पाँच या दस एडवर्टाइजमेंट उतारेंगे, काटेंगे अखबार से और उसको अपनी नोटबुक में पेस्ट करेंगे ताकि आपको क्लियरली याद रहे कि विज्ञापन लिखे कैसे जाते हैं। विज्ञापन कलरफुल होते हैं, विज्ञापन में बोल्ड लाइंस होती हैं, बड़े-बड़े अक्षरों में कुछ मैसेज देना होता है जो बहुत क्लियरली दिखता है। विज्ञापनों में कुछ चित्र बनाए जाते हैं जो चित्र ये दिखाते हैं कि आप वो चित्रों से ये स्पष्ट हो जाए कि अगर नहीं पढ़ने वाला इंसान भी है, अनपढ़ भी इंसान है, तो वो समझ सके कि वो उस विज्ञापन में क्या सरकार या कोई भी इंसान क्या मैसेज देना चाहता है। तो इसी तरह हमें विज्ञापन लिखने हैं। सबसे पहले विज्ञापन में लिखा होता है जारी करता अथवा विज्ञापन देने वाले का नाम, जिसने विज्ञापन जारी किया। जैसे यहाँ पर एक विज्ञापन है, कोरोना वायरस का खतरा हटाएं, कोविड नाइन्टीन क्या महत्वपूर्ण अपनाएं। अब देखिए, अगर मैं नहीं भी पढ़ पा रही इनको तो लेकिन चित्रों को देखकर मैं समझ रही हूँ कि मुझे क्या-क्या करना चाहिए। पहले चित्र में हाथ धोना लिखा है, दूसरे चित्र में छींकने पे लगा लिखा है कि रुमाल होना चाहिए, तीसरे में देखो उन्होंने कहा रुमाल नहीं है हाथ है, वो गलत बात है, एक मीटर की दूरी पर रहें वो सही बात है।
दूर अगर आपको खांसी जुकाम है तो जाकर डॉक्टर से अपनी जांच कराएं। ये हैं कोरोना के खतरे से बचने के लिए उपाय। मुझे पढ़ना भी नहीं पड़ा और उसी से मुझे पता चल गया। सबसे ऊपर लिखा होता है जारीकर्ता विज्ञापन देने वाले का नाम, फिर लिखा होता है शीर्षक, यानी कि ये विज्ञापन या ये कार्यक्रम या ये नारा या ये शीर्षक किस बारे में है, ये क्या कहना चाहता है, सबसे पहला होता है ये। दूसरा होता है विषय विस्तार। विषय विस्तार मतलब जो बात ऊपर लिखी है, जो हेडिंग आपने लिखा है, जो शीर्षक आपने लिखा है, उसके बारे में पाँच, सात, आठ, दस, नौ, बीस जितने पॉइंट्स आप लिखना चाहें उसकी विशेषताएं बताएं। उसके बाद उपशीर्षक, नीचे एक और बोल्ड लाइन लिखी रहती है, सुरक्षित रहें, नोवल वायरस, कोरोना वायरस से बचे रहें, ये उपशीर्षक होता है, या फिर कोई भी जानकारी आप यहाँ लिख सकते हैं। ये संपर्क सूत्र है, नीचे पता या फ़ोन नंबर होता है। जो चीज़ें ध्यान देने लायक है वो ये है कि बेटा एक बोल्ड लाइन में आपको हेडिंग लिखनी है, ऊपर जिसने जारी किया उसका नाम लिखना होता है, सबसे नीचे फ़ोन नंबर। बाकी सब चीज़ें आप बीच में जो चाहें वो लिख सकते हैं, जो आपका मन करे वो चित्र बना सकते हैं। विज्ञापन का कोई फिक्स्ड फॉर्मेट नहीं होता, लेकिन आपको क्या-क्या लिखना है, शीर्षक लिखना है, उपशीर्षक लिखना है, विषय विस्तार लिखना है, ये चीज़ें आपको लिखनी है। शीर्षक, उपशीर्षक, विषय विस्तार, जारी करता, संपर्क सूत्र के साथ चित्र और नारों का उचित प्रयोग किया जाता है। ये कंपलसरी है, आप कहाँ लिखते हैं, कैसे लिखते हैं, वो आप पर डिपेंड करता है, लेकिन ये सब चीज़ें एक विज्ञापन में अवश्य होनी चाहिए, क्योंकि जब हम नंबर देने लगेंगे तो हम इन्हीं बेसिस पर आपको नंबर देंगे। इन तथ्यों को ध्यान में रखते हुए मैं दिल्ली, मैं सुरक्षित तो दिल्ली सुरक्षित विषय पर एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। साथ ही नीचे कुछ फ़ोन है, एक ज्योमेट्री बॉक्स है और एक टूथपेस्ट, टूथब्रश है, उसके बारे में आपको विज्ञापन बनाना है। ये सिंपली आपका काम है। I will show you some of the advertisement, how advertisements are shown. मैं आपको दिखाती हूँ कि एडवर्टाइजमेंट्स होते कैसे हैं, ताकि आपको ये अंदाज़ा हो जाए कि एडवर्टाइजमेंट लिखना कैसे है। Because I will not, मैं आपको लिख कर नहीं देने वाली विज्ञापन आपको खुद बनाना है अपनी वर्कशीट में, अपनी मेहनत से, अपनी कलाकारी से। कोई हेल्प नहीं करने वाला है इसमें। मैं आपको सिर्फ विज्ञापनों के कुछ और एग्जाम्पल दिखाती हूँ। अगर आपको घर में अखबार है तो अखबार खोल कर देखेंगे तो बहुत सारे विज्ञापन होते हैं, कंपनियों के, फ़ोन के, मोबाइल के, टूथपेस्ट के, टूथब्रश के, बहुत सारे होते हैं। चलिए हम शुरू करते हैं कुछ विज्ञापन। पहले मैं आपको विज्ञापन देखना शुरू करते हैं। ये देखिए, कोरोना का ही एक विज्ञापन है जिसमें कहा गया आरोग्य सेतु ऐप ज़रूर डाउनलोड करें। इसके बाद ये सावधानियां बरतें कैसे, जब आप बाहर जा रहे हैं तो क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, ये लिखा हुआ है। उसके बाद आगे चलते हैं, कोरोना से बचाव के लिए ये काम। अब देखिए सबसे ऊपर लिखा है ये, यहाँ पर ये जो डिपार्टमेंट है इन लोगों ने ये विज्ञापन जारी किया है। विज्ञापन में बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं और नीचे देखिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स लिखे हुए हैं, बहुत छोटे लिखे हैं लेकिन लिखे ज़रूर हैं। ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम सब कुछ लिखा हुआ है।
शीर्षक भी लिखा है, ऊपर किसने जारी किया ये भी लिखा है, नीचे कॉन्टैक्ट भी लिखा है, यानी कि ये पूरा उदाहरण है कि कैसे एक विज्ञापन लिखा जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। शायद यहाँ एक ग्रामेटिकल मिस्टेक है, लिए का गलत लिखा हुआ, बाकी सब कुछ है। हाथों को बार बार धोना है, खांसते छींकते समय डिस्पोजेबल टिश्यू का इस्तेमाल करें, ये सब चीज़ें लिखी हैं। अब हम आते हैं एक और पोस्टर पर। पोस्टर पर फिर से देखिए, ऊपर है Ministry of Health and Family Welfare ने जारी किया है, किस बारे में? नोवल कोरोना वायरस बारे में। Help us to help you, हमारी मदद कीजिए ताकि हम आपकी हेल्प कर सकें। अगर आप स्वस्थ हैं तो आप अपना मास्क पहनने की आवश्यकता नहीं है। मास्क केवल उन्हीं को पहनना चाहिए अस्वस्थ हैं, जिन्हें खांसी हो, बुखार हो, सांस लेने में तकलीफ हो। ठीक है, तो ये ये एक विज्ञापन है। हालांकि ये विज्ञापन में थोड़ी गलत वो है, आपको मास्क पहनने, घर में मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बाहर पहनने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आपको ही खांसी ज़ुकाम कुछ है, सामने वाले को भी हो सकता है। और अगर सामने वाले को वो है ज़ुकाम, खांसी, बुखार या कोरोना, और अगर आपने मास्क नहीं पहना तो आपके पास जल्दी से वो पहुंचने वाला है। चलिए आगे चलते हैं। कैसे बने कीटाणुनाशक, आपको ये सब कोरोना के बारे में वो दिखे। यहाँ पर देखिए एक विज्ञापन, आमंत्रण आमंत्रण, अब विद्यालय वार्षिक खेल दिवस, समस्त विद्यार्थी और अभिभावक सहर्ष आमंत्रित हैं। ये तारीख है, ये समय है और ये स्थान है। कृपया पधार कर विद्या वर्तमान विद्यार्थियों का उत्साहवर्धन करें। ये देखिए अग्रहकर्ता, प्रभारी, आयोजन, ये सब कुछ लिखा हुआ है। ये बिल्कुल परफेक्ट एग्जाम्पल है कि कैसे आपको विज्ञापन देना होता है। यहाँ पर माइक्रोमैक्स कंपनी का एक एग्जाम्पल है, लेकिन माइक्रोमैक्स कंपनी या फ़ोन की कंपनी में उसको प्रमोट नहीं कर रही, लेकिन आजकल बड़ा चल रहा है be vocal and support local. ये रेड टूथपेस्ट का, हाँ ये पार्ले जी का देखिए, पार्ले जी ने ये सबसे ऊपर लिखा है पार्ले जी, उसके ऊपर लिखा है पार्ले जी का पोस्टर, और सबको पता है पार्ले जी एक बिस्किट का नाम है, इसलिए इसमें एड्रेस और ट्विटर हैंडल्स वगैरह नहीं दिए गए हैं। तो आपने बहुत सारे विज्ञापन देखे, अब आप अपनी क्रिएटिविटी से, अपने हिसाब से और अपने आ, अपने ही हिसाब से जो भी आपको समझ में आता है विज्ञापन के बारे में वो, और जो पॉइंट्स हमने वर्कशीट में देखे उसके हिसाब से पोस्टर्स तैयार करेंगे, विज्ञापन तैयार करेंगे और विज्ञापन को अपने टीचर को दिखाएंगे। In case of any query please comment, in case of any doubt please do comment, in I will be more than happy to answer your questions. और कोई भी डाउट होता है तो साथ बने रहिए ताकि आपके कमेंट्स को मैं पढ़ के उनका जवाब दे सकूं। And keep watching the videos and keep learning the new things. Thank you so much, have a great day.